हलो MLM Gang आज मैं आपको बताऊंगा कैसे हमारे वेस्टीज में लोग तरक्वी कर रहे है एकृडी एटी टू प्रोडक्ट जो है हमारे किसान भाईों के लिए कैसे फायदे मन्थ हो रहा है और कैसे लोग तरक्वी कर रहे हैं और कैसे अपने प्रोडक्शन में किसान भाईयों को जो भी लोग खेती करते हैं उनसे शेयर जरू करिएगा हो सकता ही हम सब के लिए फायदे मन तो इस वीडियो को जरू देखेएगा थेक्ट आज मेरा नम सुर्जी सेंग है आज मैं आपको लेके आया हूँ आलू वाले खेत में जहां पर आलू की जो पैदा चलो जी जी सर नमस्कार सर क्या नाम है अपना जी अच्छा जी थोड़ा सा हमें बताएंगे आपने यूज यूज करा है आपकी क्या पैदावार में देख रहा हूं आपके हाथ में बहुत बड़े-बड़े उसके अलू हैं किलो किलो के करीब-करीब लग रहे हैं मुझे तो चोटे बहुत बड़े-बड़े निकले इससे बड़े यह मैंने स्प्रे में जूज किया यह यह जितनी वी स्प्रे की हर स्प्रे में हम इसको डालते रहें तो इसका रियार्ट कंक पे भी हमने इसको परजोग किया जी इसकी पैदावार बढ़िया एकदम यह आप का सोड़े के करीब जाड़ाया जी एक नाड़ का जी आज तक सप्रे तो हम पहले बहुत करते रहें लेकिन यह जो इस बार हमने एक्रियेटी कू किया जी इससे हमको बहुत बड़ी है जी और आगे के लिए भी हम यही प्रजोग करेंगे जी बैसे आप बताएंगे आपके किल्ह कहते हैं किल्ले कहते हैं किल्ले के जांपे सभी किने बताइए बहुत बताएंगे। चीटन के जीख को तो हमने बताया के वो पूचरे थे हमको आपने क्या जूज किया हमने उनको बताया agreeate 2 के बाए में हमने यह डाला और आप भी डालो और बाकी भी जिमीदारों को बताना एक एक किलो से उपर जो भी अलू हुआ है वो किसी से हुआ है ये एग्रियेटी टू की बदोलती इतना मोटा मोटा अलू हुआ है ठीक है जी कोई एक छोटा सा संदेश देना चाहेंगे आप किसान भाहियों के लिए हम तो यहीं कहेंगे जी एक तो ऑर्गैनिक चीज अजी और गैनिक बड़ा जुरूरी आज़ी ठीक है दूसरा जो आप सप्रेय कारते हैं ये एक बूंद एक पते पर पढ़ती है बाकी जो दोवाईयां वो बहीं सेमें तरह जाती है जी तो ये एक बूंद एक पते पर देखा यह जाकाई तोक्री बड़ी हुई है यह के देखकी पनकी लगा दी है तांकि जो हमारे भाई कर रहे हैं और यह इ कि जल a कि CAP पТы चलिए शर बहुत-बहुत धन्याबद आपने यह पॉडक्स के लिए एक ऐक्स्पेरिम्याबाद किया बहुत बहुत धन्यवाद